आपको सबको नमस्कार कैसे हैं आप सब लोग मुझे भी करोना हो गया था और लगबग साथ आठ दिन मैं होम आईसोलेशन में रहा आप सबकी खुब दुआएं मिली आपका खुब आशिरवाद मिला आपकी सबकी शुब कामनाई आ रही थी उसके लिए आप सबका बहुत ब लगातार लेकिन जो कोविड के प्रोटोकॉल हैं उसके हिसाब से मैं साथ आठ दिन होम आईसोलेशन में रहा अब मैं वापस आप सबकी सेवा में हाजिर हूँ आप सब लोगों के शुबकानों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन दिल्ली में जो करोना की रफतार बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ रही है उसको लेके मैं हमेशा से चंतित था हलांकि मैं होम आईसोलेशन में था लेकिन फोन के उपर मैं लगातार अपने सभी आफिसर्स से चीफ सेकरेटरी साब से हेल्थ मिनिस्टर से सबसे लगातार संपर्क में था जो जो इंतिजा बां किये जा रहे है और जिस तरह से करोना की स्पीड बढ़ रही है उसके उपर मैं नज़र रखे हुए था ईंग दिली के अंदर जो करोना की पूरे देश में करोना बहुत तेजी से बढ़ रहा है तमिए रफतार बहुत ज़्जादा तेज है मैं देख रहा था कि कल वाला जो health bulletin था उसमें लगबग 20,000 के करीब cases आए थे और आज शाम को जो health bulletin आएगा उसमें लगबग 22,000 cases पिछले 24 घंटे के 22,000 cases आएंगे तो डेली बहुत तेजी से cases बढ़ रहे हैं जिसको जो एक चिंता का विशे तो है लेकिन जैसे मैंने पहले भी बोला था घब घबराने की बात नहीं है जब मैं बोल रहा हूं घबराने की बात नहीं हैं तो मैं सारा डेटा एनलाइस करके बोल रहा हूं पिछली जो वेव आई थी अप्रेल मई में उसमें 7 मई को इतने ही daily cases आते थे 20,000 के करीब जैसे अभी 20,000 cases आये कल 20,000 cases per day daily cases आये 7 माई को भी 20,000 केस जाय थे पिछली वेव में लेकिन 7 माई को 341 मौते हुई थी 341 मौते लेकिन कल जब 20,000 केस जाय थे तो 7 मौत हुई है एक भी नहीं होनी चाहिए लेकिन कंपेरिजन में केवल 7 मौत हुई है 7 मई को जब 20,000 केसज आये थे तो लगबग 20,000 बेड्स दिल्ली अहए थे लेकिन क्ल 20,000 केसल आये हैं तो लगबग 10,000 वेड्स कैवल दिल्ली में भरे हुए हैं तो उस तरह से इस वेव के दौरान ब्लेट भी काफी कम हो रही है और लोगों को अस्पताल जाने के भी काफी कम जरूरत पड़ रही है ये डेटा मैंने आपको इसलिए नहीं बताया कि इसलिए अब हम मास्क पहनना बंद कर देंगे और गैर जिम्मेदार हो जाएंगे ये डेटा मैंने आपको इसलिए बताया कि पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है घबराने की कोई जरूरत नहीं है डरने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन जिम्मेदारी के साथ काम लेने की जरूरत है जो मैं बार बार बोल रहा हूं कि मास्क पहनना सबसे जरूरी है कि मास्क पहनना सबसे जरूरी है कही लोग मेंगसे प्रष्ण पूछ रहे हैं लॉकडाउन लगेगा हम kto नहीं लगाना चाहते हैं लॉकडाउन नहीं लगेगा हम अगर आप मास्क पहन पहन के घर से बाहर निकलू कि मास्क पहन के कि चारो तरफ गोम अगर जूरू तु अपड़े तो घर से बाहर ना ही निकलो अभी थोड़े दिन कोई जरूरी नहीं है लेकिन मास्क पहनना बहुत जरूरी है सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है हम लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते हैं फिलॉअ लॉकडाउन लग ताकि लोगों के रोजी रोटी चलती रहें, लोगों के रोजगार चलते रहें LG साब और मैं दोनों मिलके पूरी सिचुएशन को लगातार हम लोग नज़र रखे हुएं कल हमारी DDMA के दुबारा मीटिंग है, उस मीटिंग में एक्सपर्ट्स के साथ फिर से हम रिव्यू करेंगे सिचुएशन को कि क्या और करने की जरूरत है नहीं है केंदर सरकार से लगातार हम लोग संपर्क में हैं, केंदर सरकार से भी हमें पूरा सहयोग मिल रहा है तो सब लोग मिलके मैं, LG साब, हमारे सारे officers, केंदर सरकार सब लोग मिलके situation के उपर नज़र रखे हुए और situation को control कियो हुए है पहले भी हम सब दिल्ली वासियों ने मिलके करोना की इतनी बड़ी इतनी खतरनाक लहर थी जो अप्रेल वाली थी उसको हम ने पार पा लिया, तो इस लहर को भी हम लोग पार पालेंगे चिंता करने के ज़रूरत नहीं है, लेकिन जिम्मएदारी के साथ काम करने के ज़रूरत है और जिन जिन लोगों ने वैक्सिन नहीं लगवाया प्लीज जाके वैक्सिन जरूर लगवा लीजिए वैक्सिन लगाने से मतलब यह नहीं है कि करोना नहीं होगा लेकिन करोना अगर हुआ तो आपको कम माइल्ड करोना होगा आपकी जान को खत्रा नहीं होगा आपको अस्प